नमस्ते, तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है, इस वक्त उनके दिल दिमाग में आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर क्या चल रहा है। आपको लाइक ज़रूर करना है, फटाफट लाइक कर दो, यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड सेंड कर दो। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हो सकते हैं कि आप दोनों के बीच में अचानक दूरियां आ गई हैं, अचानक, ठीक है, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, आप दोनों का रिश्ता भी बहुत प्यारा था, लेकिन हो सकता है कि अचानक आप दोनों के बीच में दूरी आ गई, कुछ ऐसा घटित हुआ जिसके बाद हो सकता है कि आप दोनों के बीच में अचानक झगड़े होने लग गए या रिश्ता ही टूट गया। आधी अधूरी यहाँ पर बातें दिखाई दे रही है। हो सकता है कि कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि इस रिश्ते में कंप्लीशन लेकर आने के लिए आपने बहुत कोशिश की, लेकिन अभी भी सब कुछ आधा अधूरा सा यहाँ पर है। आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव मानते हैं, एक मैग्नेट की तरह वो खींचे चले आते हैं आपकी तरफ। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि इस इंसान ने या तो आपकी बदनामी की है, ठीक है, हो सकता है किसी किसी के लिए ऐसे रेजोनेट करेगा कि इस इंसान ने आपकी बदनामी की, इस इंसान को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन बहुत कड़ी मेहनत करते हैं, जो कुछ भी वो करते हैं, जो कुछ भी अपने जीवन में करना चाहते हैं वो उसके लिए बहुत कड़ी मेहनत कर रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि वो जो कुछ करना चाहते हैं अपने जीवन में उसमें भी वो सफल नहीं हो रहे हैं और इस रिश्ते को भी वो सक्सेसफुल जो नहीं बना पा रहे हैं, इस वजह से वो बड़े नाराज़ हैं, परेशान हैं। चाहे कोई बिजनेस करना चाहते हो उसमें भी सफलता चाहते हैं और इस रिश्ते में भी सफलता चाहते हैं। कोई जैसे कि ऐसा वक्त चल रहा है इस इंसान के लाइफ में जो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, या इस इंसान को आपके बिना एक एक दिन भी एक साल के जैसे फील हो रहा है। बहुत पसंद करते हैं आपको और आपके बिना नहीं रह सकते। आपके पर्सन को आपकी बहुत केयर भी हो रही है, वो कुछ भी वजह हो सकती है, चाहे वजह कुछ भी हो, आपके पर्सन को आपकी बहुत ज़्यादा केयर हो रही है। आपके पर्सन खुद भी आपकी बहुत केयर कर रहे हैं। आपके पर्सन मन ही मन सोचते हैं कि आपने अपना खुद का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। आपके पर्सन आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं, कोई कॉल कोई मैसेज रिसीव हो सकता है बहुत जल्द। आपके पर्सन या तो भूतकाल में जी रहे हैं या तो भविष्य के बारे में सोच सोच कर परेशान हो रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि या तो आपके साथ बिताए लम्हे या झगड़े हुए हो, वो बातें सोच सोच कर इंसान अपना समय बर्बाद कर रहा है, पास्ट के बारे में सोचकर, भविष्य की चिंता में इंसान बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा है।
इस रिश्ते को बेहतर बनाने के लिए क्या एक्शन लेना ज़रूरी है। हो सकता है कि इंसान इसके बारे में कुछ सोच नहीं रहा है ज़्यादा। हो सकता है कुछ लोग ऐसे कि इस इंसान ने कोशिश करके देख ली, जो कुछ फल नहीं मिल रहा है, ठीक है। हो सकता है इन्होंने बहुत कोशिश कर ली इस रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हो सकते हैं कि आपके साथ जो समय बीता है इस इंसान ने, वो बातें बहुत याद आती है आपके पर्सन को। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि कुछ भी उनके लिए आसान नहीं है, उनको बहुत संघर्ष करना पड़ता है, बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, तब जाके उनको कुछ भी हासिल वो कर सकते हैं। तो इनको ऐसा लगता है कि आपसे शादी करना या इस रिश्ते में आगे बढ़ना इतना भी आसान नहीं है उनके लिए, मुश्किल है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हो सकते हैं कि इस इंसान को बहुत ज़्यादा ऐसा भी फील होता है कि बहुत ज़्यादा कोडिपेंडेंसी इस रिश्ते में है, या तो ऐसा फील होता है उनको कि आप उनके बिना जो रह नहीं पाते हो। इनको डर लगता है कि अगर आप दोनों की शादी नहीं होगी तो। इस इंसान को ऐसा लगता है कि आपने थोड़ा प्रैक्टिकल होना बहुत ज़रूरी है, जो कि आप नहीं होते हो। इनको पता है कि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल पर्सन हो, आप छोटी छोटी बातों पर बहुत रोते हो, छोटी छोटी बातों पर आप बहुत नाराज़ होते हो, छोटी छोटी बातों पर आपको बहुत गुस्सा भी आता है। ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आपके पर्सन का हाल इस कदर है, ठीक है। जो सामंजस्य इस रिश्ते में होना चाहिए, ठीक है, जो मैच्योरिटी इस रिश्ते में होना चाहिए, एक दूसरे को समझना इस रिश्ते में बहुत ज़रूरी है। ऐसी कहीं ना कहीं आपके पर्सन को फील तो हो रहा है और उनके लिए आप एक मैग्नेट की तरह बन गए हो। वो ना चाहते हुए भी आपको भूल नहीं पाते, मतलब वो कोशिश भी करते हैं तो आपको भूल नहीं सकते। किसी दोस्त के साथ बहुत कुछ बातें शेयर कर रहे हैं वो। यहाँ पर एक तितली बनी दिखाई दे रही है। हो सकता है यहाँ पर लैक ऑफ फ्रीडम है, हो सकता है आपके पर्सन को फ्रीडम बहुत पसंद है, या इस इंसान ने आपका फ्रीडम जैसे कि छीन लिया है। तो हो सकता है कि इस रिश्ते में या तो आपने इस इंसान को रोक टोक लगाई है या इस इंसान ने आपको रोक टोक लगाई है, और आपके पर्सन ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते हैं, ठीक है। अगर आपके पर्सन को आप रोक टोक करते हो तो इनको ये बातें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जिस तरह से आप एनर्जी है, बहुत ज़्यादा मेहनत करके आपके पर्सन कोई मुकाम हासिल करना चाहते हो। किसी किसी के साथ रेजोनेट होगा कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सोशल है, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन के बहुत सारे दोस्त हैं, दोस्त यार बहुत ज़्यादा है इनके, और हो सकता है कभी-कभी ये किसी दोस्तों की वजह से या तो आपको गलत समझते हैं या तो इनके खुद के लाइफ में किसी दोस्तों की वजह से कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकते हैं। ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं कि आपके पर्सन मेहनत करना, ठीक है, मतलब थोड़े, थोड़े लेजी टाइप आपके पर्सन हो सकते हैं, या तो इस इंसान ने बहुत मेहनत कर ली और उसका फल जो नहीं मिल रहा है इस वजह से आपके पर्सन नाराज़ हैं, या तो कुछ लोग ऐसे कि इंसान मेहनत नहीं करता है, सपने बहुत बड़े बड़े देखता है और मेहनत के नाम पर इस इंसान को बहुत आलस आ जाता है और जो मेहनत नहीं करता है और दूसरे फिर इसके आगे निकल जाते हैं और फिर जब दूसरे आगे निकल जाते हैं तो ये उनसे ईर्ष्या करना शुरू कर देता है, जेलसी इसको फील होती है। ये इंसान हो सकता है कि ऐसा है कि जिसके दोस्त वगैरह या कोई रिश्तेदार बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो गए हैं या उनकी लाइफ बहुत खूबसूरत चल रही है और इस इंसान को बड़ी चिंता होती है। जब दूसरों की ज़िंदगी अच्छी खासी चल रही है तो इसको बड़ी चिंता होती है कि इनका क्या होगा फिर, ठीक है। और इनको ऐसा लगता है कि इनको कहीं पर भी सफलता नहीं मिल रही है। आपके पर्सन आपसे बहुत मीठी मीठी बातें कर सकते हैं आने वाले समय में, या कुछ लोगों के लिए इंसान ऐसा भी हो सकता है कि जिसके ज़ुबान पर जैसे कि शहद टपकता हो ज़ुबान से, मीठी मीठी बातें करना इस इंसान को अच्छा लगता है। हो सकता है कि आप पिघल जाते हो इस इंसान की मीठी मीठी बातें सुनकर, और ये बात इस इंसान को अच्छी तरह से पता है कि आप इसकी मीठी मीठी बातों में आ जाते हो और आप सारे शिकायतें जैसे भूल जाते हो। उस मीठी मीठी बातों का सहारा लेते हैं जब भी उनको आपसे कांटेक्ट करना हो, जब भी उनको आपसे बातें करनी हो, वो उस मीठी मीठी बातों का सहारा लेते हैं। और हो सकता है कि आने वाले समय में इंसान आपसे मीठी मीठी बातें करके आपको समझाए। आप अगर रूठ गए तो इंसान आपको मनाने की कोशिश करे। कुछ लोग आप ऐसे हो सकते हैं जैसे कि आप सालों से एक दूसरे को जानते हो, ऐसा फील होता है आपको। या कुछ लोग ऐसे भी हैं यहाँ पर कि आप बचपन से एक दूसरे के दोस्त हो, बचपन से आप एक दूसरे को जानते हो, एक आदत सी हो गई है आप दोनों को एक दूसरे की। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि जैसे कि वो आपके लिए परफेक्ट नहीं है, आपको और ज़्यादा अच्छा रिश्ता भी मिल सकता है। और जिस तरह से आपकी पर्सनालिटी है या जिस तरह से आपके सपने हैं फ्यूचर को लेकर, इस इंसान को ऐसा लगता है कि आपको इनसे भी अच्छा इंसान मिलना आप डिज़र्व करते हो। देखो, ये इंसान भले आपके सामने शो ना करे कि आप कितने अच्छे हो, लेकिन इस इंसान को पता है कि आप क्या हो, आप कैसे हो, आप कितने अच्छे हो, ठीक है। भले ये इंसान आपके बारे में कुछ बोलता ना हो, भले आपकी तारीफ़ ना करता हो, लेकिन इस इंसान को बहुत अच्छी तरह से पता है कि आप क्या हो, आप कैसे हो, आपका स्वभाव कैसा है, आपकी जो इंटेंशन है वो कैसे है इस इंसान के लिए, सब कुछ वो जानते हैं। तो उनको ज़रूरी भी नहीं लगता कि वो आपके बारे में कुछ बोले या वो आपके सामने आपकी तारीफ़ करे, ठीक है। उनको पता है, वो आपके बारे में सब कुछ जानते हैं कि आप कितने लॉयल हार्ट हो, आप उनके लिए क्या कर सकते हो। वो जब आपके बारे में सोचता है तो उनको ऐसा लगता है कि उस इंसान में कुछ ना कुछ कमी है, आप तो बहुत अच्छे हो। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर है कि इस इंसान को खुद के अंदर कमियाँ दिखाई दे रही हैं जब वो आपके बारे में सोचते हैं। हो सकता है कि छोटी छोटी बातों के लिए भी इस इंसान ने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। हो सकता है इस इंसान को सब कुछ पता है कि आप क्या हो, आप कैसे हो, आप कितने अच्छे हो, आप शादी के लिए परफेक्ट हो, उसके बावजूद भी इस इंसान ने बहुत ज़्यादा अकड़ दिखाई है, इस इंसान ने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर हैं। अब हम कार्ड से जानते हैं।
इस इंसान के कान भरने की कोशिश कर रहा हो, इस इंसान के पास आपके बारे में कुछ गलत बातें भरने की कोशिश कर रहा हो। चुगलखोर कोई हो सकता है इस रिश्ते में, और हो सकता है कि उस चुगलखोर इंसान की वजह से इस रिश्ते में दूरियां आई हैं, आप दोनों के बीच में कड़वाहट आई है, और हो सकता है कि आप दोनों के बीच में जो दरार है, जो दूरियां हैं, वो किसी ऐसे व्यक्ति की वजह से है जो आप दोनों को एक दूसरे के खिलाफ भड़काता है। यहाँ पर जो एनर्जी है, आपके पर्सन बड़े चिंतित हैं, एनजाइटी में दिखाई दे रहे हैं आपके पर्सन, बड़े चिंता करते हैं। हो सकता है कि बहुत लेट नाइट के इंसान सोते हैं, इनको बड़ी चिंता होती है कि पता नहीं इस रिश्ते में आगे क्या होगा। या तो इस इंसान ने आपसे कुछ बातें छुपाई हैं, या तो आपके साथ झूठ बोला गया। और जो इस इंसान ने आपके साथ झूठ बोला है, किसी किसी के साथ ऐसा रेजोनेट होगा कि आपके पर्सन ने अपने दोस्तों के पास कुछ बातें कह दी आपके बारे में और फिर अब बहुत पछतावा हो रहा है इस इंसान को। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि इस इंसान ने कुछ तो बातें आपसे छुपाई। ये इंसान चोरी छुपे आपको देखता रहता है, ऑनलाइन बहुत ज़्यादा चोरी छुपे ये इंसान आपको देखता रहता है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपके पर्सन के ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ हैं, ठीक है। आपके पर्सन हो सकता है कि बहुत ज़्यादा टेंशन से घिरे तो हैं, ऊपर से अगर इस इंसान ने कुछ झूठ बोला है तो उनको बड़ा डर है कि अब पता नहीं आगे क्या होगा। और हो सकता है किसी किसी के लिए जो इस इंसान ने झूठ बोला या जो आपसे बातें छुपाई, तो अब ये इंसान किसी दोस्तों का सहारा लेना चाहते हैं कि उनका कोई दोस्त आकर आपके सामने बात करे और आपके सामने इस इंसान के बारे में कुछ अच्छी अच्छी बातें बोले, ताकि आप नाराज़ अगर है तो आपकी नाराज़गी दूर हो जाए। ये इंसान इस रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए अपने किसी दोस्त यार का सहारा ले सकता है, झूठ बोल सकता है, झूठ का भी सहारा ले सकता है, क्योंकि उसको आपकी नाराज़गी दूर करनी है, उसको आपके गुस्से को दूर करना है। इस इंसान ने अगर झूठ बोला है तो वो आपके सामने कन्फेस करना चाहता है, पूरी पूरी सच्चाई आपको बताना चाहता है। उस इंसान के दिल पर बोझ बन गया है, वो पूरी सच्चाई सामने रखना चाहता है। और हो सकता है कि वो अपनी जो टेंशन है, जो एंजाइटी है, उसमें से बाहर निकलने के लिए अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड कर रहा हो। कोई तो ऐसी परेशानी है गाइस जिस वजह से आपके पर्सन के मन में कोई डर है। जब इंसान किसी के साथ बुरा करता है, जब इंसान किसी के साथ गलत करता है, उस इंसान को उस वक्त तो बड़ा आसान लगता है सब कुछ, ठीक है। तो इस इंसान ने जो गलतियाँ की है उसके लिए इस इंसान के पास आज सिर्फ पछतावा और पछतावा दिखाई दे रहा है, और उस गिल्ट से, उस रिग्रेट से इंसान जल्द से जल्द बाहर निकलना चाहता है।
और कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि इस इंसान के लाइफ में कुछ मजबूरियाँ थी, कुछ परेशानियाँ थी और इस वजह से इस इंसान ने आपको दूर रखा खुद से। बड़ी खूबसूरत सी यहाँ पर एनर्जी है हारमोनी। आपके लाइफ में सब कुछ आपको मिलने वाला है। आपको ऐसा लगता है कि आप इतनी मेहनत करते हो, ठीक है, लेकिन आपको उसका रिवॉर्ड नहीं मिलता है। आप जो भी मेहनत करोगे आपकी मेहनत कभी भी खाली नहीं जाएगी। आप जो मेहनत करोगे उसका रिवॉर्ड आपको मिलकर रहेगा। तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे कि आप बहुत ज़्यादा हार्डवर्क कर रहे हो और आपको लगता है कि आपकी मेहनत का फल आपको नहीं मिलता, ऐसा नहीं होगा। बहुत जल्द आपकी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है। शादी को लेकर किसी का सवाल है तो डेफिनेटली शादी होगी, बैलेंस होने वाला है आपके लाइफ में। और जो कन्फ्यूजन है आपके दिमाग में उसमें से भी आप बाहर निकल सकते हो बहुत जल्द। हो सकता है आप इमोशंस में बहकर कभी गलत डिसीजन लेते हो, तो ये आपको सोचना पड़ेगा और इस उलझन से आप बहुत जल्द बाहर निकल जाओगे। आपके पर्सन ने आपके साथ क्या झूठ बोला, क्या फरेब किया, ये आप शायद जानते हो, ठीक है, लेकिन अभी ये इंसान आपकी भलाई चाहता है। इसने अगर कुछ गलत भी किया है तो उसको पछतावा है और अब वो इस रिश्ते में कोई छल कपट नहीं चाहता है। ये इंसान सीधा सीधा अपने दिल की बातें आपके सामने बोलना चाहता है। आपके पर्सन को हुआ है पछतावा और ये इंसान बहुत जल्द अपने दिल की बातें आपसे बोलेगा। और ये इंसान जिस तरह से आपसे बात करेगा, बहुत मीठी मीठी बात करने वाले हैं। जब भी ये इंसान मीठी मीठी बात करेगा तो आप पिघल जाओगे। ध्यान रखना है, ठीक है, कि इस इंसान का इरादा क्या है, ये इंसान चाहता क्या है। और जब आप इस इंसान के जो ट्रू इंटेंशन है उसको समझे तो फिर आप इस रिश्ते में बेझिझक आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि इस इंसान को बहुत ज़्यादा पछतावा हुआ है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई है। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।